नमस्कार दोस्तों, मैं शाना सेठ, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी ज़िंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग बॉस्टिंग ठा बन जाए, ज़बरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशा लोगों? आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बड़े प्यार से समझाऊँगी, अच्छे से समझना। मैंने देखो जई भाई, जब कंसल्टेशन करती हूँ तो लोगों के अलग अलग एक्सपीरियंस भी पता चलते हैं अलग अलग कॉम्बिनेशन की वजह से जो सेम एक्सपीरियंस हो रहे हैं वो भी पता चलते हैं। मैंने कई लोगों के मुँह से सुना है कि शैना जी, जो हम दिल से चाहते थे ना, हमें कभी वो कुछ मिला नहीं। कई लोग बोलते हैं, दीदी, मैं ना ये करियर ऑप्ट करना चाहती थी, मैंने इसके ऊपर बहुत टाइम से सोचा भी था, लेकिन वो हुआ नहीं। कहते हैं ना, जब मन चाही चीज, चाहे वो मन चाही शादी हो, चाहे मन चाहा काम हो, चाहे मन चाहा जॉब हो, चाहे कुछ भी कुछ भी कारोबार हो, लेकिन जिस हिसाब से मैं चाहता था वो हो ही नहीं पाया। अब अगर एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ़ व्यू से चीज़ों को समझा जाए तो इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं that is Saturn which is Shani, Rahu, Surya. देखो, कहते हैं ना, जो पॉजिटिव जिनके पॉजिटिव है तो पता नहीं क्या का क्या ही हो गया उनका तो जो उन्होंने शायद सोचा भी नहीं था उनको वो भी मिल गया। बट यहाँ पर उन लोगों के, उन भाग के लोगों की बात नहीं हो रही, सीधी बात है। हम उन भाग के लोगों के बारे में बात कर रहे हैं जिनका नेगेटिव है और जो वो दिल से चाहते वो चीज नहीं हो पाती। समझे मेरी बात को? अब अगर शनि, राहु, सूर्य कुपित होकर, है ना, नेगेटिव उसके पहले घर, चौथे घर, पांचवें घर, नौवें घर, दसवें घर, किसी भी कहते हैं ना इन घरों में नेगेटिव होकर बैठ गए, एक इंसान कुछ भी जो सोचेगा, जिस लेवल पे सोचेगा, वो कभी हो नहीं पाएगा। अब इसका कॉन्ट्रडिक्टरी एक और चीज बताती हूं। कहते हैं ना, ग्रह अपने ऊपर कुछ ना लेता, वो आपके अंदर वो चीजें उत्पन्न करते हैं, आप गलत रास्ते सही रास्ते चले जाओ। जबकि सैटर्न, राहु, सूर्य ये अगर नेगेटिव होकर बैठ जाएँ तो कई बार क्या होता है, इंसान ना, चाहे वो बच्चा हो, मैं ना ये करना चाहता हूं, फिर हम ये करेंगे, है ना, जैसे जॉब के लिए भी मैंने ना, या करियर के लिए भी, पता है क्या, मैं ना सोचा ये होगा तो फिर हम वो कर लेंगे, वैसा करेंगे तो वैसा करेंगे, वो वैसा करेंगे। अब वो करेंगे करेंगे करेंगे, लेकिन करा कुछ नहीं। तो कहने का मतलब शनि और जो राहु होता है वो जबरदस्त प्लानिंग देता है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर वो नेगेटिव हो गया वो इंप्लीमेंट नहीं कर पाएँगे। अपने अंदर आलस, अपने अंदर या तो बहुत ज्यादा पतला या तो वो फैट चढ़ाता जाएगा। ये भैया ये फैक्ट है, जो अपने अंदर वो बॉडी में भी जान नहीं देने देता, वो वो कहते हैं ना, सोचता बहुत है, अल्टीमेट, अंत, अत, लेकिन जहाँ करने की बारी आती है नहीं हो पाएगा, हो भी नहीं पाएगा और भाग्य साथ भी जिस लेवल पे देना चाहिए वो हो नहीं पाएगा। तो अपनी जो अंदर की कमियाँ हैं, वो तो कहीं ना कहीं हमें ही पूरी करनी है। हर चीज, अब एक और चीज बताती हूँ बड़ी मजेदार, ये जो शनि राहु वाले जो लोग होंगे, ये हमेशा ग्रहों को कोसेंगे, ये हमेशा भगवान को कोसेंगे, हमारे साथ ये क्यों कर दिया, हमारे साथ वो क्यों कर दिया। अब मैंने हमेशा एक चीज बोली है, आप ऊपर वाले पे डिपेंड कर रहे हैं, हो सकता है ऊपर वाला आप पे डिपेंड कर रहा हो। कहते ना अच्छा खासा अच्छा खासा हट्टा कट्टा बंदा दिया, दिमाग दिया है, इतना हाथ पैर सब कुछ दिया है, ये बंदा फिर क्यों रो रहा है, ये फिर क्यों नहीं अपने भाग्य को कहते ना चेंज करने के लिए एफर्ट कर रहा है। कहने का मतलब ये है, सीधी बात है। अब चलो ये तो चीजें हमको समझ आ गई तो आ गई, अब इसके उपाय बताती हूँ। लेकिन सीधी बात है, फैक्ट बोल रही हूँ, रियलिटी चेक एक दे रही हूँ। आप उपाय करो, फिर बोलो जी अरे कुछ हुआ तो है नहीं, अब हमने तो कुछ किया नहीं तो होगा कैसे, है कि नहीं। आपको थोड़ा एफर्ट पुट इन करना पड़ेगा। इजी वे आउट, जब नेगेटिव प्लेनेट होते हैं, इजी वे आउट नाम की कोई चीज होती ही नहीं है। वो एक कहते हैं ना उम्मीद, जी चमत्कार होगा, अपने में चमत्कार बनोगे तो चमत्कार देखोगे, बात खत्म हो जाती वहीं पर, सीधी बात। अब क्या करोगे, पहली चीज एक तो ना अपने हाथ पे जैसे जो चंदन का इत्र होता है, चंदन का इत्र हाथ में रखकर, है ना, आपने बस अपने मन में वो चीज सोचनी है कि आप क्या चाहते हो, है ना। अब उसको किस मंत्र से अभिमंत्रित करोगे? ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा। ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा। नाभि पे, यहाँ पर नाभि जो इस ब्रह्मांड में है वो हमारे पिंड में, हमारे शरीर में है। सूर्य जो ब्रह्मांड का सूर्य, सूरज है ना, जिनको हम लोग क्या कहते हैं, जल चढ़ाते हैं, हमारे हमारे पिंड का सूर्य और हमारा सोलर प्लेक्सस, अग्नि, अग्नि तत्व जब कम हो जाता है, अग्नि तत्व जब रहता ही नहीं, कहते हैं ना, जब एक इंसान अर्थ प्लेनेट को छोड़ के चला जाता है तभी तो उसकी बॉडी, उसका शरीर ठंडा पड़ जाता है। फैक्ट है, है ना। तो अपनी अंदर की जो अग्नि है उसको बुझने मत दो, अदरवाइज क्या फायदा, सीधी बात है ना। उसको वो रखकर अपने नाभि पे, कहते हैं ना, थोड़ा सा ध्यान करो, थोड़ा सा ध्यान करो, अपने लक्ष्य के बारे में सोचो। चंदन का जब इत्र लगाते हो उससे शनि मजबूत होता है, उससे राहु बड़े जबरदस्त वे से मजबूत होता है, जिसमें कोई शक की बात नहीं, करके देख लेना। दूसरी चीज, दूध में थोड़े से काले तिल डाल के, कहते ना, एक नियम बना लो यार, एक नियम बना लो। सुबह जाकर ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, राहु का जो नेगेटिव इफेक्ट है वो कटेगा। सूर्य का, अगर सूर्य राहु के साथ, केतु के साथ, शनि के साथ जिंदगी को कलंकित बना रहा है वो कटेगा, सीधी बात है। तो जा, ये क्या कहते हैं, दूध में थोड़े से काले तिल डाल कर ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, उससे भी कर सकते हैं। या जिनकी विवाहिक समस्याएं बढ़े जा रही है तो ओम रुद्राय नमः, ओम रुद्राय नमः, ओम रुद्राय नमः, उसका।
अब एक और चीज आपको बताती हूँ, कोई भी ऐसा पका हुआ भोजन बनाओ जिसमें काली उड़द की, चाहे वो खिचड़ी बना लो, काली उड़द और राई, वो चीज होनी चाहिए हंड्रेड परसेंट। ये आपका जो कुपित राहु है, कुपित शनि है, इसका जो नेगेटिव इफेक्ट है वो काट के रख देगा। आपको इतना फर्क महसूस होगा जिसकी कोई हद बात नहीं, गारंटी बात है। एक और चीज आपको बताती हूँ, है ना, ये जो पका हुआ भोजन है फिर आपने जरूरतमंद में दे देना है। इसका ना एक रूटीन बना लो। एक मैं कहती अगर एक रूटीन के बेसिस पे थोड़ा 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 लगातार भी दे दिए ना, आप भी उधर बैठे मैं भी इधर बैठी, हम ना भटकते हैं इधर, हमको भटकने की शायद अब आदत ही हो गई है। वो बड़ी बड़ी चीजें जब तक वो कहते हैं ना पूरे पैसे ठूसना दोगे इन पाखंडियों के मुंह में, दस नग पहन ना लोगे, हमको खुद को भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती। दूसरे तो गलत तो छोड़ दो, हम भी सही नहीं है कि नहीं। जो कायदे की चीज है, जो एलिमेंट को पकड़ के उसका इलाज करना है, वो हम खुद ही नहीं करना चाहते कभी कभी, वो ना सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती <laughs> है कि नहीं। तो वो सेटिस्फेक्शन वाली जो चीज है वो तो दिमागी चीज है भैया, उसमें तो कोई कुछ नहीं कर सकता, सीधी सी बात है। एक और चीज बताती हूँ, बेशक कितने लोग मैंने देखे जो घर से काम करते हैं, है ना, या बाहर जाकर जो भी जो भी, एक तो दही में थोड़ी सी शक्कर, दही में थोड़ी सी शक्कर डाल के, है ना, उसको खाना है जब भी काम शुरू करना है। और जब जा रहे हो तो पीछे कोई भी हो गया उनको बोलना कि मेरे पीछे से सर के ऊपर थोड़ी काली उड़द के दाने फेंक दो। अब वो व्यक्ति जैसे आपके हस्बैंड है या बेटा है, जो भी है, कर दिया, वो निकल गया। जो जैसे मान लो अगर कई बार सर पे डालते हैं ना, वो सर पे रह जाता है, उसको हटाना नहीं, उसको रहने दो, रहने दो, कोई बात नहीं। बट वो व्यक्ति जब घर से चला जाए, है ना, तो वो उठाकर उसको फिर मिट्टी में दबाना है। जब अगर कहते हैं ना काम नहीं बन पा रहे, जहां जा रहे हो सिर्फ चप्पलें घिसे जा रही है, स्ट्रगल ही बढ़े जा रही है, हाथ में कुछ ना आ रहा, तो करके देखो। और मैं तो एक चीज बताऊं, क्योंकि आपको भी पता है कोविड चल रहा है, वो करके हमारे पास ऑफिस वगैरह जी अलग से ऑफिस, वो तो हमारी कोई रिक्वायरमेंट है नहीं ऐसे जो, और हमने ऐसे किया भी नहीं। अब जैसे मेरा भी होता है तो जैसे मम्मी पीछे से डाल देती, मैं पहले नीचे जाती, ऊपर आती और फिर काम करने बैठती, क्योंकि ये सारे कंजंक्शंस मेरे भी हैं, तो इससे उत्तम कोई बात ही नहीं। ये चीजें करो। और भी चीजें बतानी थी, वीडियो बड़ी लंबी पड़ जाती पाशा लोगों, है कि नहीं। और बाकी वास्तु की क्लासेस, मैग्नीफाइड हीलिंग की जो क्लास है 25 के बाद से रजिस्ट्रेशन शुरू हो रही है। अपने को हील करो, अपने को एम्पावर करो। कहते हैं आपको मैं वो दिखाऊंगी, क्या कहते हैं, पहले भी दिखाया था ना मैग्नीफाइड हीलिंग के वो सब, आ, क्या कहते हैं, लोगों के कैसे मिरेकल्स, आपको मैं फिर से दिखाऊंगी। वास्तु की क्लासेस, सेल्फ वास्तु कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है, व्हाट्सअप करना, मैं कॉल नहीं उठा पाती। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ दो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।